हलो, गुड मॉर्निंग ओल उप्यू, सभी प्यारे सातियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, मैं विवेक कुमार, यूवी कंपेट्शन चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ, दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूँ, डेली करंटपेर्स जी के, जो आपका हिं इंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में अपडेट्स हैं, मेरे प्यारे सातियों, आज 23 फरवारी 2019, वार सुक्र सनिवार के हम बात करते हैं, सातियों, डेली करंटपेर्स के लिए, यदि आपने हमारा चैनल, यूवी कंपेट्शन सब्क्राइब नहीं किया है, तो यूव पढ़ने के एक चुक है, तो अनकेडमी एप पर मुझे फोलो करें, अनकेडमी एप पर फोलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन में मिल जाएगा, आईए सुरू करते हैं, आज के मुख्य समाचार, सबसे पहले बात करते हैं, नैशनल नियूज, स्रिलंका, थो दे ग्रांट ओफ 25 करोड स्रिलंका रुपीज फ्रॉम इंडिया, भारत से 25 करोड स्रिलंका रुपे के अनुदान के माध्यम से, जापना, जो कि स्रिलंका का एक सहर है में, ICT इनक्यू बैटरों के लिए, एक व्वैपार के इंदर इस्तातित करने के लिए, भारत और स्रिलंका ने एक समझोता ग्यापन पर अस्ताक्चर किया है, नेक्स्ट, प्रेसिदेंट रामनात कोविंद प्रॉम लोगेटेड, प्रॉर ओर्डिनेंस, दीजार, फिर्ष्ट है दे मुस्लिम मुमेन, प्रॉडेक्शन अप्राइट अप्राइट अर्डिनेंस, इंडियन मेडिकल काउंसिल अमेंडेंट, सेकेंड ओर्डिनेंस, दे कम्पनीज अमेंडेंट, सेकेंड ओर्डिनेंस, और बैनिंग ऑप अन्रेगुलेटेड डिपोजिट इस्कीम ओर्डिनेंस, राष्टेपती रामनात कोविंद में चार अध्यादेश लागु किया है, जिनमें से पहला है, मुश्लिम महिलाए, विवा में अधिकारों का संरक्षन दूसरा अध्यादेश, भारतिय चिकित्सा परिशत संसोधन दूसरा अध्यादेश, कम्पनी संसोधन दूसरा अध्यादेश, और एन्यमित जमा योजना अध्यादेश दोहजार उन्नीस पर प 2.A. Teaming Agreement for Design, Development, Supply, Installation, Integration and Commissioning of Satellite Communication Solutions for Helicopters under the Ministry of Defense, Government of India at Aero India, 2090, Bangalore. नवरतन डिफेंस PSU, भारत Electronics Limited, PEL और हुजेस इंडिया ने भारत सरकार अच्छा मंत्रालिये के तैत हेलिकॉप्टरों के सेटलाइट संचार समाधान के डिजाइन, विकास आपूरती, स्तापना, एकी कराउंड कमिस्निंग के लिए Aero India, 2019, Bangalore में एक समझोता पर किये हैं, डॉक्तर राजीव कुमार, Vice President, निति आयोग, inaugurated a Conference of the Future of Indian Banking with the Foundation of Economic Growth and Welfare, निति आयोग के अपाध्यक्ष, डॉक्तर राजीव कुमार ने Foundation for Economic Growth and Welfare, Agro के साथ, the Future of Indian Banking पर एक सम्मिलन का उद्गाटन किया, Next, the Union Minister of Human Research Development, Prakash Javidkar, launches the Operation Digital Board to boost quality education in the country, केंद्रिय मानव संसादन विकास मंत्री, Prakash Javidkar, ने देश में गुनवत्तापून सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए Operation Digital Board को आरंब किया है, Next, the Cabinet Committee on Economic Affairs, chaired by Prime Minister Narendra Modi, approved the launch of किसान उर्जा सुरक्षा, एवं उत्तम महाभ्यान, कुसुम योजना, with the objective of providing financial and water security to farmers. The Central Government will provide a total financial support of 34,422 करोड रुपीज for the scheme. Next, In a major boost for the Navy's firepower, the Defense Ministry has approved the acquisition of more than 100 heavyweight torpedoes which will be equipped on the Force 6 Scorpion-class submarines being built at Maggorn Dockyard in Mumbai. 9 सेना की मारक छमता को बढ़ाने के लिए रक्षा मंत्रा ले ने 100 से अधिक heavyweight torpedo की प्राप्ति को मंजूरी दे दी है, जो मुंबई के मजगाओं डॉक्यार्ड में बनाई जा रही नौ सेना की 6 Scorpion-Sreni की पंडिवियों से सुसजित होगा. आज़े बात करते हैं इंटरनेशनल यूज अंतराश्टे समाचारों की. A small brown rate of Bramble K. Melomese species lived on 18-E Iceland of Northern Australia becomes the world's first mammal to have become extinct due to human-included induced climate change. उतरी आश्टेलिया से दूर एक छोटे से टाप उपर रहने वाले Bramble K. Melomese प्रजाती का एक छोटा भूरा चुहा, मानो प्रेरी जल्वाई परिवर्तन का क्यार्ण विलुप्त हो गया है। यह के ओल पापुआ New Guinea के तट के पास एक छोटे से रेत के दीपर पाया गया था। Next Science and Technology News विज्ञानेम तक्निकी समचार Chinese News Agency, Sinhua, Unviewed the World's First Female AI News Anchor Sinjia Omeng, CH developed in collaboration with Sogo Inc., a Search Engine Company चीनी समचार Agency, Sinhua, ने दुनिया की पहली महिला AI News Anchor, Sinjia Omeng का अनावरन किया। इसे खोज इंजन कंपनी Sogo Inc. के सैग्योग से विक्सित किया गया है। Next, Kerala Chief Minister Pinarai Vijayan inaugurated India's First Humanoid Police Robot named KP Robot Ranked as Sub-Inspector at the Police Headquarters in Tiruvendra Puram, Kerala The robot's gender is declared Female Keeping in Mind Women Empowerment and Gender Quality केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजियन ने केरल के तिरुवंत्र पुरम में पुलिस मुख्यालिय में सब-Inspector के रूप में KPBOT नाम के भारत के पहले Humanite Police Robot का उद्गाटन किया। Robot को महिला ससकती करण और लेंगिक समानतों को ध्यान में रखते हुए महिला गोशित किया गया है। Next is Appointments न्यूक्ति की बात की जाए तो Ajay Sinha, President of the Boxing Federation of India Has been selected as the President of the Foundation Board for Better Boxing of AIBA International Boxing Association Boxing Federation of India के अध्यक्ष अजय सिंग को Foundation Board for Better Boxing of AIBA के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। उन्हें चार वर्स के कारेकाल के लिए इस पद के लिए चुना गया है। Next, The Supreme Court Appointed a Retired Judge of the Court Justice DK Jain As the First Ombudsman Under the New BCCI Board of Control for Cricket in India Constitution approved by the Court in a Judgment Supreme Court द्वारा अनुमोदित BCCI के असरविदान के अनुसार Seven Nivrat Niaidin Murti DK Jain को ने BCCI भारते Cricket Control Board के तहत पहले लोगपाल के रूप में नियुक्त किया गया है। Next, Economic News अर्थिवेश्ता समचार Employees Provident Fund Organization has hiked interest rate on employees, provided fund to 8.65% to from 8.55% for the 2018-90 fiscal year. The announcement was made by Labour Minister Santosh Gangwar. करमचारी बहुश्य निदी संग्ठन ने वित्वर्स 2018-19 के लिए करमचारियों के बहुश्य निदी पर ब्याजदर को बढ़ाकर 8.55% से 8.65% कर दिया है। पुर्षनाश्रम मंत्री Santosh Gangwar ने की और नेक्स्ट और लास्ट निज अवार्स पुरुश्कारों की बात की जाये तो। Prime Minister Narendra Modi was conferred with the Seoul Peace Prize during his two-day visit to South Korea. The award was first announced by the Seoul Seoul Peace Prize Cultural Foundation in October 2018. प्रदानमंत्री Narendra Modi को दक्षिर कोरिया की अपनी दो दिवस्य यात्रा के द्वरान Seoul सान्ती पुरुश्कार से सम्मानित किया गया। इस पुरुश्कार की गोश्टना पहली बार Seoul Peace Prize Cultural Foundation द्वारा अक्टुमबर 2018 में की गई थी। तो मैंने प्यारे साथ हुए यतिया आज के मुक्खे समचार जो आपका current affairs और सभी exams के लिए important है। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक करें जो भी query है जो भी questions है वो comment box में डाले। यो भी competition चैनल को share and subscribe करना ना भोले। Thank you so much धन्यवाद आपका दिन सुभो।